आज हम बात करेंगे textile sector और Interloop के बारे में। जस्ट बाय द वे ये हमारी इस सीरीज की तीसरी वीडियो है। अगर आपने बाकी दो वीडियोस नहीं देखी हैं तो इस कार्ड पर क्लिक करें। सो लेट्स स्टार्ट. अगर Pakistan की बार बार होने वाली इकोनॉमिक क्राइसिस ने हमें कुछ समझाया है तो वो ये है कि export से ज़्यादा किसी भी मुल्क के लिए कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। दरअसल Pakistan में कुछ ही sectors हैं जो इंटरनेशनल मार्केट में कम्पीट कर सकते हैं एंड उनमें से सरे फहरिस्त textile sector है। अगर Pakistan साल में बत्तीस अरब डॉलर की export करता है तो उसमें से साठ फीसद से भी ज़्यादा textile प्रोडक्ट्स होते हैं। ये नंबर बताता है कि textile export Pakistan के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। और अब Pakistan में सबसे तेज़ ग्रो करने वाली textile कंपनी कौन सी है? Interloop लिमिटेड। अगर मार्केट कैप के हिसाब से देखा जाए तो Interloop Pakistan की सबसे बड़ी कंपनी है और अगर sales के हिसाब से देखा जाए तो इसकी रैंकिंग तीसरी बनती है लिस्टेड स्पेस में। तो भाई इतनी बड़ी बड़ी और लेगेसी कंपनीज के होते हुए ये Pakistan की सबसे वैल्यूएबल textile कंपनी कैसे बन गई? इसका जवाब है कंटिन्यूअस एक्सपेंशन। क्या आपको पता है कि Interloop एक साल में 80 करोड़ सॉक्स यानी मोजे बना के export कर सकता है? या फिर ये कि Interloop आज 60 लाख डेनिम प्रोडक्ट्स बना सकती है जिसकी कैपेसिटी अगले साल डबल हो जाएगी यानी एक करोड़ बीस लाख। या फिर ये कि आज Interloop दो करोड़ सोलह लाख अपैरल यानी T shirts, pants, polo shirts एक साल में बना सकती है जो कि 2023 में बढ़ के तीन करोड़ साठ लाख होने वाली है। या फिर ये कि Interloop आज 40 लाख एक्टिव वेयर या स्पोर्ट्स वेयर बना के export कर सकती है। और ये सब sales किसी छोटे मोटे ब्रांड को नहीं बल्कि वेल नोन ब्रांड जैसे नाइकी, अडीडास, ज़ारा, एच एन एम या अमेजॉन को सप्लाई होता है। अब यही ग्रोथ को नंबर्स के थ्रू देखा जाए तो जहां Interloop की सेल 2017 में 26 अरब की हुआ करती थी, वो 2022 में बढ़ के 90 अरब हो गई है, यानी साढ़े तीन गुना पांच सालों में, और नफा चार गुना बढ़ के 12 अरब हो गया है इन पांच सालों में। अब बात करते हैं कि आपको अगर किसी भी textile कंपनी में पैसे लगाने हैं तो आपको क्या-क्या जरूर पता होना चाहिए। पहला, Pakistan की textile export cotton बेस्ड है, यानी अगर किसी वजह से कॉटन की पैदावार कम हो जाए और दुनिया में कॉटन महंगा रहे तो इनके प्रॉफिट्स कम हो सकते हैं। दूसरा, हर textile कंपनी को इलेक्ट्रिसिटी और गैस की बहुत नीड होती है। टेक्सटाइल्स को ना सिर्फ बिला तातुल बिजली और गैस चाहिए होती है बल्कि इंडिया, बांग्लादेश, वियतनाम से कम्पीट करने के लिए बिजली और गैस सस्ती भी चाहिए होती है। अब चूंकि Pakistan में बिजली के रेट्स ऑलरेडी बहुत ज्यादा हैं, इन कंपनीज को गवर्नमेंट की तरफ से एक स्पेशल टैरिफ दिया जाता है ताकि हम रीजनल कंट्रीज से कम्पीट कर सकें। ये टैरिफ साढ़े सात सेंट पर यूनिट हुआ करता था एफ वाई ट्वेंटी टू के एंड तक, बट अब इसको बढ़ाकर बीस रुपए पर यूनिट कर दिया गया है। ये सब बताने का मकसद ये है कि अगर सस्ती बिजली ना मिले तो इनकी sales और प्रॉफिट में मसला आ सकता है। तीसरा, क्योंकि ये सारा माल export होता है, दुनिया में डिमांड भी होनी चाहिए इन प्रोडक्ट्स को एब्जॉर्ब करने के लिए। अब सुनने में ये आ रहा है कि अमेरिका और यूरोप में रिसेशन आ सकता है, तो शायद export वैसे ना हो जैसे लास्ट ईयर हुए थे, तो इंटरनेशनल इकोनॉमिक न्यूज पे नजर रखना जरूरी है। चौथा, हर textile कंपनी एक जैसी नहीं होती।
बज़ाहिर तो सारी textile कंपनीज को PSX एक ही सेक्टर में क्वालिफाई करता है, बट आपने नज़र रखनी है कि कौन सी कंपनीज के मार्जिन ज़्यादा हैं और किन के कम, कौन सी कंपनीज डिविडेंड पे जोर देती हैं और कौन सी कंपनीज Interloop की तरह अपने ही बिजनेस में पैसे लगा के sales और नफा ग्रो करती हैं। और पांचवा, बहुत सारी textile कंपनीज हैं जिनमें हफ्तों हफ्तों तक एक शेयर का भी काम नहीं होता है। ऐसी कंपनीज की अर्निंग्स तो बाजार बहुत अच्छी होती हैं, बट अगर आप शेयर्स लेने जाएंगे तो मिलेंगे नहीं और बेचने जाएंगे तो बिकेंगे नहीं। सो बी केयरफुल, ऐसी कंपनीज बहुत ज़्यादा रिस्की होती हैं। तो ये था एक छोटा सा रिव्यू textile sector और Interloop का। अगली बारी है फार्मास्यूटिकल सेक्टर की।